नमस्कार दोस्तो मैं हूं कीर्टी बड़ोदरिया टेक्निकल बाला जी में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम मल्टि फंक्सन ओन स्क्रिंग कीबोर्ड के बारे में देखेंगे इस कीबोर्ड में इतने सारे फीचर्स है कि आप जानकर एरान हो जाओगे दोस्तो ये कोई आर्डवेर कीबोर्ड नहीं है ये एक ओन स्क्रिंग कीबोर्ड शोफेर है जो बिल्कूल फ्री है ये कीबोर्ड फिजिकल डिसेबलेट याने की साररिक विकलांग लोगों की मदद करेगा और जब आपके कोउपूडर का माउस या कीबोर्ड खराब हो जाता है तो दोनों में से किसी एक डिवाइस के साथ आप दोनों डिवाइस का काम ले सकते हो तो आईए सरू करते है तो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको कीबोर्ड फिजिस के बारे में बताऊंगा उसके बाद कीबोर्ड के से काम करता है वो प्रेक्टे के ले बताने वाला हो तो आईए सबसे पहले हम कीबोर्ड फिजिस के बारे में देखते हैं आप जैसे मोबल में कूछ अक्सर टाइब करते हो और पुरा वर्ड ऑटोमेटिक आ जाता है उसी तरह आप कॉम्पूइटर में भी कूछ अक्सर टाइब करके इस कीबोर्ड की मदद से पुरा वर्ड टाइब करवा सकते है उसके बाद एक कीबोर्ड सो से ज़्यादा लेक उसके बाद advanced AAC features, उसके बाद है various layout and sizing options, उसके बाद एक और अच्छा option है DVL, यानि कि आप mouse कोई भी कीपे over करके keyboard से mouse का click का command दे सकते को, दोस्तो अब हम इस keyboard को practically देखते हैं, तो मैं keyboard को open करता हूँ, दिखे ये keyboard है, तो इसे हम पहले reposition करते हैं, तो यहाँ पे click करके हम जहा यहाँ भी चाहे उसे move पर सकते हैं, उसके बाद आप इस keyboard का layout change कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप click करके उसकी size घटा या बढ़ा सकते हैं, उसके बाद यहाँ पे आपको keyboard का पूरा control मिल जाएगा, उसके बाद यहाँ पे भी 3 option हैं, यहाँ पे कई सारे windows के features हैं, उसके बाद यहाँ पे आपको numeric keypad दिया गया है, और यहाँ पे आपको keyboard function की, उसके बाद यहाँ पे आपको mouse का पूरा control मिल जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं, control, shift, zoom, delay, scroll up, mouse single click, scroll down, यहाँ पे right click, double click, triple click, और यहाँ पे drag, और यहाँ पे middle click, तो यह सारे mouse के function भी यहाँ पे number करके, तो यहाँ पे मैं speech box में कुछ type करता हूँ, speech box में type हो जाने के बाद आपको speech keypad पर click करना है, तो जो आपने speech box में लिखा है, वो sound के द्वारा आपको सुराई देगा, उसके बाद आपको keyboard के इस corner पे languages का icon मिल जाएगा, इस पर click करके आपने जो google index से languages डाउनलोड की है, वो सारी languages यहाँ पे आप देख सकते हो, और किसी भी language से इस keyboard के द्वारा आप type कर सकते हो, अब हम देखते है, shift की ट्रेडिक्शन याने की autocomplete features, तो इसके लिए मैं यह पर type करने वाला हूँ, तो सबसे पहले मैं यह पर click करूँगा, और उसके बाद P, उसके बाद फिर आप देख सकते हैं, यह पर ओटोमेटिक आ गया है, उसके लगते सारे word आपको यहाँ पर दिखाए देंगे, तो आप देख सकते हैं, किसी भर भी click करके आप type करवा सकते हो, देखिए, अगर मैं application लिखना चाहता हूँ, तो application पर click करूँगा, उसके बाद हम देखते है, devil function तो आपको mouse control पर devil function पर click करना है, अब मैं keyboard पर कोई भी keeper mouse का arrow रखूँगा, तो वो की automatically press हो जाएगी, देखिए, मैं यहाँ पर पर arrow रखता हूँ, तो आप देख सकते हैं, speech box में, पी automatically आ गया है, और यहाँ पर autocomplete features में उसे लगते सारे word आ गई है, तो अब मैं type करूँग मैं इस keyboard के जरीए type करके देखते हैं, तो इसके लिए मैं notepad को open कर लूँगा, अब मैं इस keyboard से notepad में type करूँगा, तो देखिए, मैं type करता हूँ, application तो इसके लिए यह, देखिए, यह automatic आ गया है, दोस्तों मैं इस keyboard को mouse से चला रहा हूँ, इसमें keyboard का कोई उप्योग नही language को download करनी होगी, उसके बाद आप जो चाहे वो language में type करवा सकते हैं, कोई भी application में, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिए, ताकि भारत के सभी विकलांग लोग भी इस keyboard की मदद से अपने computer काम को आसान बना सके, त को मिलते हैं अगले वीडियो में तनियवा,